होटलों और रेस्टोरेंट में जब भी हम खाना खाने जाते हैं तो वहाँ पर हमें rumali roti सर्व की जाती है, जो हमें खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है, लेकिन हम वैसे ही रोटी घर पे नहीं बनाते हैं यूजुअली। तो आज मैं आपके साथ परफेक्ट rumali roti की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो rumali roti बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने आधा किलो मैदा लिया है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर टू एग्स ले लिए हैं और एक कप मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है और यहाँ पर मैंने दूध लिया है जो कि ल्यूकवार्म है। तो दूध यहाँ पर मैंने ढाई सौ एम एल लिया है। आप जितना भी आपको लगे इसमें बच भी सकता है या फिर पूरा भी लग सकता है। तो अभी यहाँ पर जब हम इसका डो लगाएंगे तो हम देखेंगे यहाँ पर कितना दूध इस्तेमाल हुआ है। अब यहाँ पर मैंने एक परात ले ली है जिसमें मैदा हम ले लेते हैं। मैदे का डो हम इसी परात में लगाएंगे। आप किसी भी बाउल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चीनी। चीनी डालने से इसका जो टेक्सचर और जो कलर आता है ना वो बहुत अच्छा आता है। तो चीनी आप इसमें ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, इससे मिठास बिल्कुल नहीं आएगी, लेकिन जो रोटी पे कलर आता है वो बहुत अच्छा आता है। उसके बाद हम इसमें एग डाल लेंगे। एग डालने से जो रोटी है वो बहुत सॉफ्ट बनती है, काफ़ी मॉइस्ट बनती है, बिल्कुल खिंची खिंची नहीं होती, क्योंकि मैदे की रोटी जब अक्सर जब भी हम खाते हैं ना तो वो हमें बहुत टाइट लगती है। तो एग जब हम डालते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के रेडी होती है। उसके बाद यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। आप किसी भी फ्लेवर का रिफाइंड ऑयल या फिर अनफ्लेवर्ड ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। बस आपको इसमें लिए मस्टर्ड ऑयल यूज़ नहीं करना है, घी का भी इस्तेमाल आप इसके लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अंडे डालकर पहले हम इन सारे सूखे इंग्रेडिएंट्स को इस तरह से मिला लेते हैं। इसे मिलाने के बाद अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो यहाँ पर दूध हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। दूध एकदम ल्यूकवार्म है, ना बहुत गर्म है ना ही ठंडा है। तो इससे जब हम डो लगाते हैं ना तो डो हमारा काफ़ी स्मूथ और सॉफ्ट बनता है, क्योंकि ठंड का मौसम है और ठंड में जब आप गुनगुने पानी या फिर दूध से इस तरह से डो लगाते हैं तो आपका डो बहुत ही लचीला और अच्छा बन के रेडी होता है। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर हमें सॉफ्ट सा डो लगाना है। तो देखिए बाकी का दूध भी मैंने इसमें थोड़ा करके डाल दिया है और डाल के पहले हमें इसे हाथों से अच्छे से मिलाना है। देखिए आप बहुत अच्छे से आप इसको मिक्स कीजिएगा ताकि जो हमने अंडे इस्तेमाल किए हैं वो अच्छे से हमारे पूरे डो में मिक्स हो जाएं। और मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसी तरह से इसमें दूध डाल रही हूँ। आप देखिएगा आपकी जो रोटी है वो बहुत ही परफेक्ट बन के रेडी होगी इस मेजरमेंट से। देखिए मेरे पास तो यहाँ पर जितना भी दूध था सारा का सारा दूध इसमें लग गया है। इसका जो डो है वो हमें टाइट नहीं बनाना है, काफ़ी सॉफ्ट डो बनता है इस रोटी के लिए। तो आप देखिएगा मेरा डो जो है वो देखिए यहाँ पर कितना गीला है। तो इसी तरह का डो हमें इस रोटी के लिए चाहिए, तभी हमारी जो रोटी है वो परफेक्ट बन के रेडी होती है। अब हाथों से इस तरह से आप इसको गूंदिएगा, पाँच से दस मिनट लगेंगे इसको अच्छे से मलने में। तो देख सकते हैं आप मैं इसे किस तरह से हाथों से मल रही हूँ, ये देखिए।
आप जितना ज़्यादा इसे अच्छे से गूंदेंगे उतना ही अच्छा हमारा डो बन के रेडी होगा। तो यहाँ पर मैंने इसे 10 मिनट तक नीट कर लिया है। अब इसे हम रख देंगे किसी बाउल में, मैं इसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। ये देखिए सारा का सारा डो मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। बाउल पे मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लिया ताकि नीचे से ये चिपके नहीं। ऊपर से हम थोड़ा सा ऑयल डालकर इसे इस तरह से चिकना कर देते हैं जिससे ये ऊपर से बिल्कुल भी ना सूखे। तो अब इस डो को रेस्ट करने के लिए छोड़ूंगी मैं दो से तीन घंटे के लिए, जिससे हमारा डो परफेक्टली डन हो जाएगा। आप इसे आधे घंटे में भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब आप इसको टाइम देते हैं ना तो ये डो हमारा बहुत अच्छा सेट होता है। आप देख सकते हैं जो मेरा डो है वो कितना अच्छा सेट हुआ है। तो ये देखिए, अब इससे हम छोटे-छोटे से पेड़े बना लेंगे। आपको इसकी जो पेड़े हैं वो नॉर्मल रोटी से थोड़े छोटे बनाने हैं। जैसे हम घर पे नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे साइज़ में थोड़ा छोटा पेड़ा आपका होना चाहिए। ये आपके तवे के साइज़ पे भी मैटर करता है कि आप कितने बड़े तवे पे इस रोटी को बना रहे हैं। तो मेरा तवा यहाँ पर बहुत बड़ा नहीं, मैं आपको आज नॉर्मल घर के तवे पर ही rumali roti बनाना सिखाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर एक एक करके हम सारे के सारे पेड़े इसी तरह से बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आठ से दस पेड़े बना लिए हैं। अब इसके ऊपर सूखा मैदा लगाकर हम इस तरह से इसको फ्लैट कर लेंगे। इससे बहुत ही ईजी होता है rumali roti को बनाना। तो आप चाहें तो इसको कढ़ाई को पलट के भी बना सकते हैं, लेकिन आज मैं रेसिपी जो आपको दे रही हूँ वो हम नॉर्मल घर के तवे पर, क्योंकि सबके पास अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए मैं उस तवे पर ही आपको आज rumali roti बनाना सिखा रही हूँ। और हमारी रोटी आप देखिएगा कितनी परफेक्टली डन होगी और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। मैं कहूँ तो रेस्टोरेंट से ज़्यादा टेस्टी रोटी बनेगी। तो देखिए हमारी जो रोटी हम इसको बिल्कुल पतला सा बेल लेंगे इस तरह से। आपको यहाँ पर हाथों से भी थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी। जब आप हाथों पे रख के इस तरह से रोटी को बढ़ाते हैं तभी जो रोटी होती है वो सॉफ्ट भी बनती है और काफ़ी पतली होती है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे हाथों पे कितना पतला कर लिया कि मेरे हाथ दिख रहे हैं।
मैं
इसे और पतला करना चाहूँ तो और भी कर सकती हूँ, लेकिन मेरा तवा इससे थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, इसलिए देखिए यहाँ पर मैंने नॉर्मल घर का तवा गर्म कर लिया है और पानी में थोड़ा सा नमक डालकर मैंने मिला लिया है। वही पानी हम तवे पर डालेंगे, इस तरह से स्प्रेड करेंगे और फ्लेम आपकी हाई होनी चाहिए। और आप देख सकते हैं हमारी जो रोटी है वो पूरी तवे पे आ चुकी है। तो इस तरह से एक साइड से जब हम इसको सिकने देंगे और बस एक किचन नैपकिन या फिर टॉवल की हेल्प से हम इसे इस तरह से सेकेंगे। बहुत ज़्यादा हमें नहीं सेकना है, बस हल्का सा प्रेस करना है। और प्रेस करके देखिए हमारी जो रोटी है ये बढ़िया से सिक चुकी है और ये साइड से काफ़ी फूल भी रही है। तो एक एक करके मैं आपको काफ़ी सारी रोटियां इसी तरह से बना के दिखाती हूँ कि देखिए कितना आसान है घर पे rumali roti बनाना। बस आपको हाथ पे थोड़ा सा ऐसे बढ़ाना पड़ता है और बहुत ही आसान है। लेकिन आप जब डो को सॉफ्ट गूंदते हैं ना तब ये प्रोसेस आपको बहुत आसान लगता है। अगर आपका डो टाइट होता है तो आप जब हाथ पे बढ़ाएंगे तो रोटी फट जाती है। इसीलिए हमें जो डो है वो बहुत सॉफ्ट रखना है। और आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट रोटियां मेरी बन के रेडी हुई हैं। तो देखिए मैंने कितनी सारी रोटियां घर पे बनाई हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी रोटियां बनी थी। इसे मैंने सर्व किया था चिकन के साथ, जो खाने में बहुत टेस्टी लग रही थी।
तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचेगी। और मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।